तो आप यहां पे देख सकते हैं इंडो टिवेटन बॉर्डर पुलिस फॉर्स से नया वेकेंसिस आये हैं इसमें 10 एं 12 पास टूडेंस भी अप्लाई कर पाएंगे तो आए ये देखते हैं डिटेल्स तो आप देख सकते हैं यहां पे ओनली मेल कैंडिडेट से एप्लाई कर पाएंगे एच लिमिट है आपका 18 to 25 यर्स रिलेक्शेशन है एक सर्विसमेंड के लिए जोप लोकिशन होगा कंट्री इंडिया में कहीं भी हो सकता है पॉस्टिंग ठीक है फिर इंडिया के बाहर भी हो सकता है भूटान नेपल में ठीक है एप्लाई मोड है आपका ओनलाइन फिर लास्ट है आपका 27 नॉबेंबर को ठीक है तो यहां आप देख सकते हैं पॉस्ट नमें सेलरी एक है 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 कॉंस्टेबल का इसमें सेलरी मिलेगा आपको 25,500 से लेके 81,100 तक इसमें नंबर पॉस्ट है 58 तो यूर इडव्यूस, OBC, SC, ST के लिए कितने सीच से यहां पर दिया हुआ आप देख लीजेगा और सेकेंड पॉस्टेब इसमें सेलरी आपको मिलेगा 21,700 से लेके 69,100 तक मिल सकता है ठीक है नंबर पॉस्ट है 128 इसमें भी यूर, EWS, OBC, SC, ST के लिए कितने सीच से दिया हुआ है ठीक है तो यहां आप देख सकते हैं qualification and experience, head constable के लिए head 12 pass and certificate होना पड़ेगा आपको motor mechanic में, कोई भी recognized institute से या फिर ITI से and 3 साल का experience होना पड़ेगा आपके पास ठीक है, otherwise आपके पास diploma होना पड़ेगा in automobile engineering में 3 साल का, ठीक है and constable के लिए qualification है 10 pass and ITI होना पड़ेगा, otherwise 3 साल का experience होना पड़ेगा in respective trade में, दिखे तो selection process क्या है इस post के लिए, आप देख सकते हैं यहां पर सबसे पहले आपका PET होगा, PET में आपका rest होगा, high jump, long jump होगा फिर PST होगा, PST में आपका height, chest, weight measure करेगा ठीक है, उसके बाद document verification होगा, उसके बाद exam होगा आपका 100 marks के लिए तो subject क्या-क्या है आपका GK, mathematics, Hindi, English and threat related theory होगा, ठीक है फिर next है आपका practical test होगा, 50 marks का, तो इसमें दिखे क्या-क्या चीज़े आएंगे vehicle inspection, identification of falls, rectification of defects, handling of tools, ठीक है and last में होगा आपका medical examination, तो यह सब में पास होने से आपको qualified हो जाएंगे job के लिए, ठीक है, तो आप apply कैसे करना है आपको, इस website में visit करके आपको अपना form fill करना होगा, ठीक है, and application fee देखिए, unreserved, obviously EWS के लिए rupees 100 है, and SC, ST, ex-servicemen के लिए नील है, ठीक है, तो advertisement में and description box में दाल दिया है, अब वहाँ पर देख लीजिएगा, अगर आपको देखना है तो, and thank you for watching,